हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तो यहां पे अगर आप लोग अपने फोन में Automatically change wallpaper अगर setting करना चाहते हैं जिसके बाद दोस्तो आपके फोन में जो wallpaper है वो यहां पे Automatically बारबार जो है change होने लगेगा जब भी आप लोग अपने फोन में जो है अपने फोन को यहाँ पर आउन करेंगे तो तो यहाँ पर आप लोग इस तरीके से सेटिंग कैसे करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तो आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पे आपको इस वाले सेटिंग को करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले अपने phone में setting को open करना है setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको उपर go or slide करना है फिर यहाँ पे आपको एक option आजाता है lock screen करके तो आपको यहाँ पे click करना है आप लोग यहाँ पे click करेंगे तो guys यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहाँ पे आपको glance for MI का option आता है तो आप लोगों को यहाँ पे click कर लेना है यहाँ पे आप लोग जैसे ही click करेंगे तो फिर यहाँ पे आपको turn on का option आ जाता है तो दोस्तों आपको यहाँ पर इसको Turn On कर देना है आप लोग यहाँ पर इसको इस तरीके से Turn On कर दीजिए यहाँ पर अगर दिखा रहा है वहाँ पर Click कर ये और उसके बाद यहाँ पर यह On हो जाएगा तो जैसे ही आप लोग इसको On करेंगे न तो उसके बाद यहाँ पर आपकी फोन पर जब भी आप लोग अपने फोन को on करेंगे तो उस टाइम जो lock screen wallpaper रहता है वो आपकी फोन में automatically change होने लगता है तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इसको अपने फोन में on कर सकते हैं तो गाइस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को subscribe भी कर लिजिए